नमस्कार, वंदे मातरम। मैं बलदेव राजपूत, दुर्ग छत्तीसगढ़ से। आज हम लोग जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है optical divice का एक टॉपिक। इसके अंतर्गत रेम्सडेन आईपीसेस मतलब रेम्सडेन नेत्रिका और हाइगन नेत्रिका मतलब हाइगन आईपीसेस आते हैं। इसमें हम लोग ये पढ़ते हैं कि लेंसों का कैसा कॉम्बिनेशन रखा जाए जिसे हम टेलीस्कोप या माइक्रोस्कोप में यूज़ कर सकें। तो इसी में जो सबसे पहला कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं हाइगन आईपीसेस या हाइगन नेत्रिका के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं कि हाइगन नेत्रिका होता क्या है और हाइगन नेत्रिका में क्या यूज़ किया जाता है। तो इसमें यूज़ किया जाता है दो सम उत्तल लेंस। सम उत्तल लेंस का मतलब होता है इंग्लिश में जिनका ये जो भाग है वो बाहर की तरफ निकला रहेगा। अगर आप ध्यान दें तो ये वाला हिस्सा भी बाहर की तरफ निकला है, ये वाला हिस्सा भी बाहर की तरफ निकला है। उत्तल लेंस का मतलब होता है कॉन्वेक्स लेंसेज को ही उत्तल लेंस बोला जाता है, जिसका उपयोग दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए किया जाता है। हम किसी और टॉपिक में कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस मतलब उत्तल लेंस और अवतल लेंस के बारे में जानेंगे। चूंकि आज का हमारा टॉपिक है हाइगन आईपीसेस, तो हम आज इसके बारे में बात करते हैं। अब ये जो हमने यूज किया हुआ है दो सम उत्तल लेंस मतलब इक्वी कॉन्वेक्स लेंसेज को हमने यूज किया है, उसमें अगर आप ध्यान दें तो इसमें कुछ डिस्टेंस मेजरमेंट किए गए हैं जिसकी वजह से इन्हें हाइगन आईपीसेस कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है अभिक्षेत्र लेंस या field lens capital F. Field lens से आई का जो डिस्टेंस है उसको रखना पड़ता है थ्री एफ, दोनों लेंसों के बीच का डिफरेंस रखना होता है टू एफ, और जो हमको इमेज मिलती है I double dash की जो रियल इमेज मिलती है वो पहले लेंस से भी एफ डिस्टेंस पे आता है और दूसरे लेंस से भी एफ डिस्टेंस पे आता है। अब होता यह है कि यहां पर कहीं पर भी जो भी ऑब्जेक्ट रखा होगा उससे लाइट्स टकराएंगी और लाइट्स लाइट टकराने के बाद रिफ्लेक्ट होगी। हमेशा हम किसी भी चीज को तभी देख पाते हैं जब उससे लाइट टकराए और लाइट टकराने के बाद रिफ्लेक्ट हो। तो मान के चलिए यहां पर कोई ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट से लाइट टकराएगा, अगर ये लेंस फील्ड लेंस अवेलेबल ना हो तो जो इमेज है वो आपको I dash पर मिलेगा और जो कि क्या होगा, इमेजनरी होगा। अब यहां पर हम लोग बार बार एक वर्ड का यूज करते हैं, अभिक्षेत्र लेंस या फील्ड लेंस। तो ये होता क्या है, जो ऑब्जेक्ट से टकरा कर या ऑब्जेक्ट की तरफ से जो लाइट बीम हमको मिलती है उसे बोला जाता है फील्ड लेंस या अभिक्षेत्र लेंस। अब यहां से ऑब्जेक्ट से कोई भी लाइट बीम टकराया, टकराने के बाद फील्ड लेंस एफ से टकराएगा। टकराने के बाद चूंकि हमको पता है कि लाइट बीम अगर एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो ये अपना पाथ चेंज कर देती है। पाथ चेंज करने के बाद ये I double dash पर एक दूसरे को कट करेंगे, जहां पर हमको रियल इमेज मिलेगी। इससे ठीक एफ दूरी पर एक नेत्र लेंस यानी आई लेंस लगा होता है। अब ये आई लेंस क्या होता है, जो नेत्र के पास जो लेंस होता है उसी को हम लोग नेत्र लेंस बोलते हैं या आई लेंसेज बोलते हैं। तो यहां से बेंड होने के बाद ये सीधा जाके आंख पे पड़ता है, जिससे हमको जो रियल इमेज है वो आई डबल डैश पर प्राप्त होती है। मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूं कि इस संरचना को बनाने के लिए, इसकी थ्योरी को लिखने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान देना है। जैसे सबसे पहले आप फील्ड लेंस के बारे में बता दीजिए। जो वस्तु की ओर से जो प्रकाश किरण आएगी उसे हम लोग वस्तु अभिक्षेत्र लेंस या फील्ड लेंस बोलेंगे। जो नेत्र के पास होगा उसको आई लेंस या नेत्र लेंस बोलेंगे। और यहां पर जो आई डबल डैश जो पॉइंट मिलेगा वहां पर रियल इमेज मिलेगा। दोनों लेंस के बीच का जो डिफरेंस है वो टू एफ होना चाहिए। फर्स्ट लेंस से रियल इमेज की दूरी, सेकंड लेंस से इमेज, रियल इमेज की दूरी एफ और एफ होनी चाहिए। फील्ड लेंस से आई की दूरी थ्री एफ होनी चाहिए, तभी हमको एक आई डबल डैश पर एक रियल इमेज मिलता है। नॉर्मली इसका यूज टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप में किया जाता है। अब जब हम इस पूरे कॉन्सेप्ट को लिखते हैं तो total focal length, focal distance या तुल्य फोकस दूरी के बारे में भी पढ़ते हैं। हमको पता है लेंस फॉर्मूला से कि one upon F is equal to होता है one upon F one plus one upon F two minus D upon F one into F two. अगर मैं इसको सॉल्व करूं एलसीएम लेके तो एफ वन एफ टू इसका एलसीएम आएगा। नॉर्मली अगर अपन इसको सॉल्व करें तो कैपिटल एफ का वैल्यू होता है F one dot F two upon F one plus F two minus D. अगर हम डायग्राम देखें तो हमको पता चलेगा कि जो फील्ड लेंस है उससे आई की दूरी कितनी है, थ्री एफ। तो थ्री एफ को हम लोग ले लेंगे एफ वन, मतलब फर्स्ट लेंस की वजह से जो फोकल डिस्टेंस मिला है वो। दूसरा अगर देखें तो आई से आई लेंस से आई की दूरी कितना है, स्मॉल एफ। तो ई से आई की दूरी मतलब आई लेंस से आंखों की दूरी कितना लिए हम, एफ, तो इसको हमने लिया एफ। और distance between two lens, two lenses, दो लेंसों के बीच की दूरी को हमने डिनोट किया है टू एफ से, तो डी की जगह हम लेंगे टू एफ। तो यहां पर फॉर्मूले में जहां पर भी आपको एफ वन दिखाई दे उसकी जगह आपको थ्री एफ रखना है, जहां पर भी एफ टू दिखाई दे उसकी जगह आपको एफ रखना है, और जहां पर भी डी दिखाई दे उसकी जगह आपको टू एफ रखना है। अगर मैं इसको निकाल, इसको इस वैल्यू को रखूं और रखने के बाद सॉल्व करूं तो मेरा आंसर आता है three by two into F. Normal calculation है, आप कर सकते हैं। तो इसमें जो तुल्य फोकस दूरी मतलब टोटल फोकल डिस्टेंस जो आता है वो आता है F three by two into F. तो ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो है हाइगन नेत्रीका का कॉन्सेप्ट। उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। अब मैं अगले वीडियो में आपको रेम्सडेन नेत्रिका के बारे में बताऊंगा, रेम्सडेन आईपीसेस का क्या यूज होता है और वो कैसे काम करता है। अगर इससे रिलेटेड कोई और डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और इससे पहले के वीडियो को देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाकर playlist में जाकर आप आराम से physics या मैथ्स के जो क्वेश्चंस हैं उनको देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।